पराठा खाना तो सभी को पसंद होता है तो आज हम बनाएँगे पत्ता गोभी के बहुत ही टेस्टी एकदम क्रिस्पी पराठे। ये खाने में बहुत ही टेस्टी होते हैं, लेकिन बनाना उतना ही आसान है। तो आप सभी से ज़रूर ट्राई करें, आप सभी को बहुत ही पसंद आएगा। तो हेलो दोस्तों, मैं हूँ सरोज, आप सभी का स्वागत है मेरे चैनल Saroj Ka Kitchen में। तो चलिए आज की रेसिपी स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम आटा गूँधेंगे। तो यहाँ मैंने दो कप आटा लिया है, घर का नॉर्मल आटा है जो हम रोटी के लिए लेते हैं। इसमें एक चम्मच ऑयल डाल देंगे। यहाँ पर डाल देंगे आधी चम्मच नमक और अच्छे से मिला लेंगे नमक और ऑयल को आटे के साथ। अच्छे से मिलाने के बाद हम क्या करेंगे, इसका एक हम डो लगाएँगे नरम। तो थोड़ा थोड़ा करके हम इसमें पानी डालेंगे। पानी एक बार ना डालें, थोड़ा थोड़ा करके हम पानी डालते जाएंगे और आटे को अच्छे से गूँथेंगे। अच्छे से जितना अच्छे से आप आटा गूँथेंगे पराठा आपका उतना ही सॉफ्ट और फूले फूले बनेंगे। तब इस बात का ध्यान रखें आटा को एकदम अच्छे से नरम गूँथे। हमारा जो आटा है बिल्कुल भी टाइट नहीं होना चाहिए, हमें एक नरम डो चाहिए। घर में जो हम रोटी के लिए डो लगाते हैं उससे थोड़ा सा नरम चाहिए। तो ये देखिए हमने अच्छे से आटे को मिला लिया। अब हाथों की मदद से इसको अच्छे से हम अच्छे से मसल कर इसको हम नरम डो बनाएंगे। तो ये देखिए आटा जो है नरम हो चुका है। इसमें थोड़ा सा ऑयल डालेंगे। ऑयल डालने के बाद इसे और हम अच्छे से मिलाएंगे तीन चार मिनट। आप जितना अच्छा गूँथेंगे उतना ही पराठे अच्छे बनेंगे। ये देखिए बहुत ही हमारा सॉफ्ट जो डो है बन के तैयार हो चुका है। अब मैं दिखा देती हूँ। ये देखिए अब इसे रखेंगे हम पंद्रह से बीस मिनट के लिए रेस्ट पर। तब तक चलिए हम फिलिंग बना लेंगे। यहाँ मैंने गैस पैन रखा है, उसमें एक चम्मच ऑयल डाल देंगे। साथ ही में डाल देंगे थोड़ा सा जीरा। जैसे ही हमारा जीरा थोड़ा चटक जाएगा इसमें डाल देंगे हम बारीक कटी हुई प्याज। मैंने प्याज को पहले ही काट लिया था। थोड़ा सा इसको सॉफ्ट होने तक भूनेंगे। जैसे हमारा प्याज थोड़ा सॉफ्ट हो जाएगा यहीं पर ऐड करेंगे हम अपना अदरक और लहसुन हरी मिर्च का दरदरा पेस्ट। ज़्यादा बारीक नहीं, हमें दरदरा ही पीसना है। आप चाहें इसे खलबट्टे में कूट के ले लीजिए, मैंने दरदरा ग्राइंड किया है। मिला लेंगे। इसे भी हम दस से पंद्रह सेकंड के लिए भून लेंगे। देखिए हमारा जो अदरक लहसुन था अच्छे से भून चुका है, इसे कच्चापन जो है निकल चुका है। यहीं पर डाल देंगे अपना हम पत्ता गोभी। पत्ता गोभी को मैंने पहले ही बारीक चॉप करके लिया है, आप चाहे तो कद्दूकस करके ले सकते हैं मोटे वाले से, लेकिन मैंने बारीक चॉप किया है। मिलाएंगे अच्छे से।
यहीं पर हम मसाले ऐड करेंगे। तो मसाले मैं ले रही हूँ एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर, मैं तीखे के हिसाब से ले लिए, आधी चम्मच हल्दी पाउडर, आधे चम्मच धनिया पाउडर, आधे चम्मच जीरा पाउडर, आधे चम्मच काली मिर्च पाउडर, आधे चम्मच से भी कम डालेंगे हम गरम मसाला। यहाँ पर गरम मसाला डाला, साथ ही हम डालेंगे एक चम्मच चाट मसाला। आप इसकी जगह आमचूर का पाउडर भी डाल सकते हैं। यहीं पर ऐड करेंगे हम स्वाद के अनुसार नमक। ध्यान रहे हमने चाट मसाला डाला है, उसमें नमक रहता है, अब थोड़ा कम डालें। अब सारे मसालों को अच्छे से हम मिला लेंगे पत्ता गोभी के साथ। फ्लेम को लो ही रखें। अब इसे लो फ्लेम पकाएंगे मसाले और पत्ते गोभी के एक साथ। ये देखिए पत्ता गोभी जो है पहले से बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट हो चुका है। ये मैंने फ्लेम को थोड़ा सा बीच में हाई किया था, अब यही फ्लेम को लो करेंगे। हमारे पत्ते गोभी जो है बहुत ही अच्छे से पक चुके हैं, हमारा फीलिंग जो है तैयार हो चुका है। हमारे यहाँ बहुत ही टेस्टी और चटपटा फीलिंग तैयार है। तो साथ ही में डालेंगे हम बारीक कटा हुआ हरा धनिया, मिला लेंगे, गैस को बंद कर देंगे। हमारे यहाँ बहुत ही टेस्टी फीलिंग बनकर तैयार हो चुका है। इसे ठंडा होने देंगे, अच्छे से फीलिंग को ठंडा होने दें तब हम पराठे बनाएंगे। ये देखिए फीलिंग जो है हमारे बहुत ही अच्छे से ठंडा हो चुका है। इसे एक बाउल में निकाल लेंगे हम। सारे फिलिंग को हम बाउल में निकाल लेंगे। यहाँ पर हमारा फिलिंग तैयार हो चुका है, इसे साइड में रखते हैं। तब तक चलिए हम अपना आटा चेक कर लेते हैं। आटा भी हमारा अच्छे से सेट हो चुका होगा। ये देखिए आटा बहुत ही अच्छे से सेट हो चुका है, नरम डो है। एक बार हाथों से मिला लेंगे। हमारा फिलिंग तैयार है। थोड़ा सा सूखा आटा ले लेंगे और चकला और बेलन लेंगे। अब हाथों में थोड़ा सूखा आटा लगा के हम छोटे-छोटे लोई काटेंगे। पराठे आप अपने हिसाब से छोटा बड़ा कर सकते हैं। मैं मीडियम साइज़ के पराठे बनाऊंगी। ऐसे ही बाकी सारे हम लोई को बना लेंगे। अब एक लोई लेंगे और सूखा आटा लगाएंगे और हाथों की मदद से इसको हम कटोरे जैसा शेप देंगे, जैसे कि आप वीडियो में देख रहे हैं। इसी तरह से उंगलियों की मदद से हम प्रेस करेंगे अंदर की तरफ, बहुत ही अच्छा गोल शेप आ जाता है। इसमें फिलिंग डालेंगे दो चम्मच, अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। ये हमने फिलिंग डाल दिया है। चम्मच की मदद से दबा देंगे और ऊपर की तरफ से हम प्रेस करते हुए इसको हम बंद करेंगे।
अच्छे से, ताकि पराठे बेलते टाइम फटे ना। जो ऊपर का एक्स्ट्रा आटा है आप चाहें तो निकाल दे या उसी में चिपका दे। यहाँ पर हमारा जो लोई है तैयार है, सूखा आटा लगाएँगे और हाथों की मदद से इसको हम चारों तरफ़ फैला देंगे ताकि फिलिंग जो है चारों तरफ़ फैल जाए और बेलते टाइम फटे ना। ऐसे करने से क्या होता है कि फीलिंग चारों तरफ़ चली जाती है, ऐसा नहीं होता है कहीं फीलिंग है कहीं नहीं है। मैंने फैला दिया है। अब बेलन की मदद से इसे हम हल्के हाथ से बेलेंगे, ज़्यादा प्रेस नहीं करेंगे। अगर आपने इसे ज़्यादा प्रेस किया तो पराठे फट जाएँगे। ये देखिए हमारा एक पराठा तैयार हो चुका है, रखेंगे प्लेट में। ये तो हमारा एक पराठा हो गया। मैं एक और पराठा दिखाती हूँ आपको बना करके। ये तो हमारे पुराने तरीके हैं जो हमारे दादी अम्मा बनाती थी। एक और तरीके बना बताती हूँ मैं आपको, जिसमें हम त्रिकोण पराठे बनाएँगे। एक लोई लेंगे और इसे हम रोटी की तरह बेल लेंगे थोड़े बड़े साइज़ में। ये देखिए मैंने बेल लिया है। अब इसके हम बीच में फिलिंग रखेंगे और फैलाएँगे, जैसे आप देख रहे हैं उसी तरह से इसमें फैला रही हूँ। यह मैंने फिलिंग को रख दिया है। अब इसको कवर करेंगे हम। तो जिस तरह से मैं कर रही हूँ उसी तरह आपको करना है। एक साइड से इसको हम फोल्ड करेंगे, ऊपर से बंद करेंगे और नीचे से भी इसको हम बंद कर देंगे। ये पराठे दिखने में थोड़े अच्छे लगते हैं। ये देखिए हमारे यहाँ पे तीन कोर पराठा जो है तैयार है। इसे हम सूखा आटा लगा करके बेल लेंगे। इसे हम हल्के हाथ से बेलेंगे ताकि इसका जो शेप है बिगड़े ना। ये देखिए मैंने पराठा बेल लिया है। तो हमारे यहाँ पर तीन कोन पराठा तैयार है। इसी तरह से हम सारे पराठे बेल कर तैयार करेंगे। ये देखिए मैंने प्लेट में रख दिया है। चलिए चलते हैं गैस की तरफ़। यहाँ मैंने गैस में तवा रखा है। हमारा तवा गर्म है। अब इसको रखेंगे अपने पराठे को और एक साइड जैसे ही सिक जाएगा इसको हम पलट देंगे। ये देखिए पराठे एक साइड सिक चुके हैं, इसे हम पलट देंगे और दूसरी साइड भी अच्छे से सिकने देंगे। जैसे ही दूसरी साइड सिक जाएगा ऊपर से हम घी या तेल लगाएँगे। मैंने घी लगाया, आप तेल भी लगा सकते हैं। और घी में पराठे ज़्यादा अच्छे लगते हैं। घी लगाने के बाद से हम पलट देंगे, ऊपर भी घी लगा लेंगे। ये देखिए पराठे दिखने में कितने अच्छे लग रहे हैं। अब दोनों साइड से हम घी लगाकर क्रिस्पी होने तक सेक लेंगे। यहाँ पर हमारे पत्ते गोभी के पराठे फूले फूले एकदम बन के तैयार है। तो मैंने हम निकालेंगे एक प्लेट में। हमारे पराठे जो है बहुत ही अच्छे से सिक चुके हैं, क्रिस्पी हो चुके हैं।
इन्हें प्लेट में निकाल लेते हैं। इसे निकालेंगे प्लेट में। मैंने पहले ही एक पराठा बना लिया था जिसे मैंने रिकॉर्ड करना भूल गई थी। तो चलिए एक और पराठा मैं आपको दिखा देती हूँ, क्योंकि मैंने पहला पराठा जो है रिकॉर्ड करना भूल गई थी। तो मैंने फिर से तवे पे एक पराठा रखा है, इसे सेकेंगे, जैसे एक साइड सेक जाएगा पलट देंगे और दोनों साइड सेकने के बाद ऊपर से घी लगाएंगे। घी लगाने के बाद इसे हम पलट देंगे, फ्लेम को लो टू मीडियम रखेंगे और ऊपर की साइड भी घी लगाएंगे। घी लगाते हुए पराठे जो बहुत ही अच्छे से फूलने लगेंगे। अब इसको भी दोनों साइड से क्रिस्पी होने तक हम सेक लेंगे सेम प्रोसेस से। अगर आपको और भी पराठे की रेसिपी चाहिए तो मेरे चैनल पे पड़ी हुई है, आप जाकर देख सकते हैं। जैसे गोभी के पराठे, आलू के पराठे, पनीर के पराठे, बहुत सारे पराठे की रेसिपी है, तो आप सब जाकर ज़रूर देखें, आप सभी को बहुत ही पसंद आएगा। ये देखिए हमारा पराठा जो है सीख चुका है, निकाल लेंगे प्लेट में। तो तैयार है हमारा बहुत ही टेस्टी गोभी के पराठे। आप सभी से इंजॉय कीजिए, चटनी या केचप के साथ बहुत ही अच्छा लगता है। मैंने दोनों के साथ सर्व किया है। तो मैं आपके ऊपर पराठे तोड़ के दिखा देती हूँ। ये देखिए फीलिंग जो है एकदम चारों तरफ है, आप देख के अंदाज़ा लगा सकते हैं पराठे खाने में कितने टेस्टी होंगे। तो मैं आपको टेस्ट करके बताती हूँ। मुझे तो पराठे खाने में बहुत ही टेस्टी लगे, यकीन मानिए बहुत ही टेस्टी लगता है। तो आप सब इसे ज़रूर ट्राई करें और ट्राई करने के बाद अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें, सब्सक्राइब करना तो बिल्कुल ना भूलें। साथ ही में घंटी के बटन दबाते जाए ताकि जब भी मेरा नया वीडियो आए सबसे पहले आपके पास पहुँचे। तो दोस्तों मेरा वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। तो मिलते हैं फिर से एक नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय दोस्तों।